nagpur में कल से भारी बारिश का आलम देखने को मिल रहा है। उसी बीच पूरा शहर जलमग्न हो गया है, जिसके चलते nagpur पुलिस द्वारा इस आपत्तिग्रस्त स्थिति को नियंत्रण में लाने की पूरी कोशिश की जा रही है। दर्शकों, शहर की स्थिति किसी लघुत्तम महाप्रलय जैसी बन चुकी है। शहर के लगभग सभी मुख्य रास्तों पर पानी भर जाने से स्थानीय जनता को आवाजाही के लिए भारी समस्या का सामना तो करना पड़ रहा है, जिससे जनजीवन भारी मात्रा में प्रभावित हुआ, जिसके चलते कड़े इंतजामात के साथ nagpur पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने आपातकालीन ठिकानों का जायजा लिया। इस वक्त पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने बताया कि nagpur पुलिस के एनडीआरएफ टीम समेत जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन द्वारा युद्ध स्तर पर राहत कार्य चलाया जा रहा है। साथ ही साथ इस वक्त जनता से अपील करते हुए उन्होंने कहा कि पुलिस द्वारा अपने स्तर पर राहत कार्य चलाया जा रहा है, जिसके चलते पुलिस की सहायता करते हुए कोई भी बिन काम से बाहर ना निकले और संभवतः स्थिति की गंभीरता को समझते हुए सेल्फी निकालने का मोह त्यागे।
अभी परिस्थिति पूरी तरीके से नियंत्रण में है। सुबह में थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी, बट अभी सभी रेस्क्यू ऑपरेशंस जो भी एनडीआरएफ, आर्मी की टीम्स, जिला प्रशासन, स्थानिक प्रशासन, पुलिस प्रशासन, सभी मिलकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू है। किसी प्रकार की कोई इशू अड़चन अभी नहीं है। हम लोगों से आह्वान करना चाहेंगे कि कहीं के लोग अननेसेसरी गर्दी जगह जगह पे कर रहे हैं और सेल्फी वगैरह लेने की कुछ टेंडेंसी दिख रही है। लोग इसके वजह से रेस्क्यू ऑपरेशंस में बाधा पहुंचता है। लोग शक्यतो अपने घर पे रहें ताकि जो लोग कठिनाई में हैं उनको मदद करने में पुलिस और बाकी सभी प्रशासनिक विभागों को सहूलियत होगी। एक हानि हुई है ऐसी खबर हमारे पास है। हम बाकी जो भी लोग फंसे हुए हैं उनको निकालने की कोशिश कर रहे हैं।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे, BCN news, nagpur.